हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं सत्येंद्र सर आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Satyendra Guru ji पे। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए रीजनिंग के बारे अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में इस Video में बताएंगे, इसीलिए आप लोग Video के अंत तक जरूर बने रहिएगा। इस Video में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे दोस्तों, जैसे कि प्रश्न हम लोग के सामने दिया है, प्रश्न है दिए गए विकल्प में से संबंधित संख्या को चुनिए। जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पर पंद्रह का जो रिलेशन बासठ के साथ है, यानी पंद्रह का जो रिलेशन बासठ से है, उसी प्रकार सोलह का सोलह का रिलेशन कौन से नंबर से होगा, इसके लिए चार ऑप्शन दी गई है। इसीलिए आप लोग Video के अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि ये सारे प्रश्न प्रीवियस पेपर का है जो अलग अलग एग्जाम में कई बार रिपीट कर चुका है, क्योंकि कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो हमेशा पूछे जाते हैं। अच्छा एक चीज़ और आपको बता दूं, ये पार्ट नंबर हमारा बेरासी है दोस्तों, जिसने पार्ट नंबर इक्यासी तक नहीं देखे हैं तो कृपया करके इस चैनल के Video सेक्शन में जाकर जरूर देख लीजिए, क्योंकि सारे का सारे पार्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न का है बाबू। चलिए तो शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। चलिए आपका पहला प्रश्न है, क्या कहता है ध्यान से देखिए। कहता है कि पहला प्रश्न आपका, उस विकल्प का चयन करें जो अन्य से भिन्न है। उस विकल्प का चयन करें जो अन्य से भिन्न है बाबू। देखो यहाँ पर क्या लॉजिक इस प्रश्न में लग सकता है, इसी के बारे में हमें बताना है बाबू। देखो ध्यान से, यानी कि ये हमारा क्लासिफिकेशन या ऑड वन आउट एक चैप्टर है, ऑड वन आउट जिसे क्लासिफिकेशन भी बोला जाता है या फिर वर्गीकरण Hindi में बोला जाता है। तो इसमें देखो, इस वाले में देखना होता है कि क्या लॉजिक इसमें लग सकता है। तो इसमें जब दो डिजिट का यहाँ पर, जैसे तीन डिजिट का है, दो डिजिट का नंबर होता है ना, यहाँ पर अगर दो अंक का नंबर होगा तो हम प्राइम नंबर देखते हैं, लेकिन अगर तीन अंक का नंबर जब होगा ना बाबू, तो हम यहाँ पर देखते हैं क्यूब, स्क्वायर या फिर फैक्टर देखते हैं। या जब दो से ज़्यादा तीन का होगा, तीन जैसे यहाँ पर दो, तीन अंक है तो तीन अंक है ना बाबू, तो यहाँ पर हम जानते हैं सम देखते हैं कि सम तो नहीं है, या फिर पेयर का जब प्रश्न होता है तो डिफरेंस देखते हैं। चलिए तो यहाँ पर तीन अंक में दिया है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे बाबू, ध्यान से देखिए क्या यहाँ पर हम करेंगे क्या कि यहाँ पर जब तीन डिजिट में है ना, जब तीन डिजिट में है तो यहाँ पर क्यूब या फिर स्क्वायर या फिर फैक्टर देखते हैं। तो यहाँ पर क्यूब का ही लॉजिक लग जाएगा बाबू। देखो कैसे, पाँच सौ जो बारह है ये आठ का क्यूब होता है, जो तीन सौ तैंतालीस है ये सात का क्यूब होता है, जो सात सौ उनतीस है ये नौ का क्यूब होता है। लेकिन बाबू जो यहाँ पर दो सौ छप्पन है ये सोलह का स्क्वायर होता है, इसलिए यही हो जाएगा इनसे अलग। बाकी एक होगा, ये अलग क्यों होगा? क्योंकि ये सभी किसी न किसी नंबर का क्यूब है, जबकि बाबू ऑप्शन ए ऐसा नहीं है, ये किसी नंबर का स्क्वायर है, तो इसीलिए यही हो जाएगा आंसर। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं। दो नंबर प्रश्न है, कहता है श्रृंखला में लुप्त अंक का पता लगाइए। यहाँ पे जो सीरीज में लुप्त अंक दिया गया है इसके जगह पर क्या आएगा पता लगाना है। एक है, छः है, उसके बाद में तेरह है, उसके बाद में बाईस है, उसके बाद में तैंतीस है, इसके बाद में क्या आएगा यही तो बताना है। बाबू देखो यहाँ एक से छः कैसे बना है, एक से छः कैसे बना है, प्लस का पाँच करने से बना है बिल्कुल। और छः से तेरह कैसे बना है, प्लस का सात करने से बना है। अच्छा तेरह से बाईस कैसे बना है, प्लस का नौ करने से बना है। बाईस से तैंतीस कैसे बना है, प्लस का ग्यारह करने से बना है। तो आने वाला जो अगला नंबर होगा वो प्लस का क्या करने से आएगा, यहाँ पर देख रहे पहले पाँच प्लस का हुआ, फिर दो बढ़ा सात हुआ, फिर दो बढ़ा नौ हुआ, फिर दो बढ़ गया ग्यारह हो गया। अगला बार जो होगा इसमें प्लस का ग्यारह के बाद दो बढ़ेगा तो तेरह हो जाएगा, प्लस का तेरह हो जाएगा। और तैंतीस में तेरह जुटेगा तो कितना हो जाएगा भाई, तो ये हो जाएगा छियालीस। और छियालीस किस ऑप्शन में दिया है मेरे दोस्त, छियालीस किस ऑप्शन में दिया है, तो ऑप्शन नंबर चार में दिया गया है, इसीलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही। ठीक है भाई, तो मैं उम्मीद के साथ कहता हूं कि आप लोग इसे जरूर समझ लिए होंगे। बड़ा ही मज़ेदार प्रश्न था। चलिए एक बात और बताते हैं, आप लोग प्रश्न को रटिए नहीं बाबू, प्रश्न को समझने का प्रयास कीजिए। चलिए अगले प्रश्न की ओर। तीन नंबर प्रश्न है, जैसे कि देख रहे हैं वृत्त का जो रिलेशन चाप से है ठीक उसी प्रकार फूल का रिलेशन कौन से शब्द से होगा। अच्छा एक बात हम सभी जानते हैं, जो वृत्त होता है ना, इसके छोटे से भाग को अगर हम बाहर कर दें तो इसी को चाप कहा जाता है। जो ये बाहर निकल के आता है इसी को चाप कहा जाता है। यानी वृत्त के छोटे टुकड़े को चाप कहा जाता है, छोटे भाग को चाप कहा जाता है। उसी प्रकार फूल के छोटे भाग को बाबू पंखुड़ी कहा जाता है, पंखुड़ी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी है सही। ठीक है, चलिए दोस्त अगले प्रश्न की ओर हम अब बढ़ते हैं।
चार नंबर प्रश्न है, सात लड़कियां P Q R S T U और भी एक गोल मेज के परितः केंद्र की ओर अभिमुख होकर बैठी है। सीटिंग अरेंजमेंट एक चैप्टर है रीजनिंग में, उसी से इसको लिया गया है। यानी कि सात लड़की है जो एक वृत्त के केंद्र की ओर मुख करके अरिया अरिया बैठ के बतिया रही है, कुछ भी कर रही है। तो यहाँ पर प्रश्न है ना, <clears throat> सबसे पहले इसको बनाने के लिए हम एक सर्किल बनाते हैं। यहाँ पर सात व्यक्ति को हम बैठा लेते हैं, ठीक है, पाँच छः तीन तीन छः सात व्यक्ति हैं। सात व्यक्ति हैं तो सातों व्यक्ति के बैठा के केंद्र की तरफ इसका मुख हम बना लेंगे, जो केंद्र की तरफ ये ताक रही है। अच्छी बात है। अब आगे देखेंगे बाबू इसको बैठाना कैसे है। देखो प्रश्न है क्यों आर के दाएं से तीसरे स्थान पर बैठा है, क्यों आर के दाएं तीसरे स्थान पर बैठा है। जो क्यों है ना वो आर के दाएं तीसरे स्थान पर बैठा है। अच्छा एक चीज़ और बताता हूँ मेरे दोस्त, सीटिंग अरेंजमेंट में हम पहला व्यक्ति को अपने मन से जहाँ मन करे वहाँ बैठा सकते हैं। तो यहाँ पर बोला है क्यों आर के दाएं तीसरे स्थान पर बैठे हैं, तो मान लीजिए हम आर को यहाँ पर बैठाते हैं तो इसका दायां होगा इस साइड, इसका बायां होगा इस साइड, क्योंकि इसका चेहरा भीतर की तरफ है। तो आर के दाहिने बगल तीसरे स्थान पर क्यों बैठा है, एक दो तीन, तीसरे स्थान पर क्यों बैठा है, बिल्कुल। आगे कहता है भी पी के दाएं तीसरे स्थान पर बैठा है। क्या क्यू और आर से भी पी मैच कर रहा है? नहीं, तो इसको हिंट के फॉर्म में अलग लिख लेंगे। जो भी है ना वो पी के दाएं तीसरे स्थान पर बैठा है, एक दो और तीसरे स्थान पर भी बैठा है दायां, पी के दाएं तीसरे स्थान पर भी बैठा है, ठीक है। जो भी है ना वो पी के दाएं तीसरे स्थान पर बैठा है, तो इसको हमने हिंट के फॉर्म में अलग से लिख लिए। आगे प्रश्न कहता है टी क्यू के दाएं बगल में है, जो टी है ना वो क्यू के दाएं बगल में बैठा है। ये बताइए क्यू के दायां ई साइड होगा कि ई साइड होगा? तो बाबू क्यू का दायां होगा ई साइड में, ठीक है। तो टी जो है क्यू के दाएं बगल में बैठा है, इसका मतलब टी यहाँ आ गया, बिल्कुल। आगे कहता है एस आर के बाएं बगल में बैठा है, जो एस है वो आर के बाएं बगल में बैठा है, तो आर के बायां इधर होगा तो यहाँ पर एस बैठ जाएगा, बिल्कुल। आगे कहता है आर और पी के बीच में यू बैठा है, आर यहाँ पर है तो पी के बैठने की हमारे पास तीन पॉसिबिलिटी है, एक दो तीन। लेकिन आर और पी के बीच में यू बैठा है तो हम पी को यहाँ पे नहीं बैठा सकते, क्योंकि आर और पी के बीच में यू नहीं आ सकता। हम पी को यहाँ बैठा सकते हैं और पी को यहाँ बैठा सकते हैं। अच्छा एक बात बताइए बाबू, ध्यान से एक बात बताइए कि अगर हम पी को यहाँ बैठाते हैं, पी को यहाँ बैठाते हैं तो पी और आर के बीच में कभी भी यू नहीं आ सकता, क्योंकि ऑलरेडी एस बैठा है बीच में। इसीलिए हमारी मजबूरी हो गई कि पी को हम यहाँ पर बैठाएंगे, और जैसे ही पी यहाँ बैठे बैठेगा तो पी और आर के बीच में यू बैठा है तो यू बीच में आ जाएगा। एक हिंट हमने छोड़ा था कि पी के दाएं से तीसरे स्थान पर भी बैठा है, तो पी के दाएं ऊपर होगा, एक दो तीसरे स्थान पर भी बैठा है तो भी यहाँ पर आ जाएगा। इस प्रकार हमारा अरेंजमेंट बन के कंप्लीट हुआ। और इस अरेंजमेंट में हमसे पूछा गया है एस और टी के बीच कौन बैठा है, एस और टी के बीच, एस और टी के बीच में कौन बैठा है बाबू, तो एस और टी के बीच में भी बैठा है, ऑप्शन नंबर बी है सही, क्योंकि एस और टी के बीच में भी ही बैठा है दोस्त, ठीक है। चलिए दोस्त, तो अब हम देखेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न यानी कि पाँच नंबर की ओर। पाँच नंबर प्रश्न है बेटा, क्या कहता है, लुप्त संख्या का पता लगाइए। यहाँ पर लुप्त संख्या का पता लगाना है। जैसे देखो ये हमारा तीन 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 रो तीन इसमें पंक्ति है और तीन रो का मैट्रिक्स बना है और मिसिंग नंबर का प्रश्न है। इसको किसी भी हालत में बनाइए, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह क्या भरा जाएगा इसे ही तो इसे पूछा गया। तो बाबू देखो ऊपर वाले में देख रहे हैं जो नौ है ना, इस नौ का हम स्क्वायर रूट निकाल दें माइनस और ये चार का स्क्वायर रूट निकाल दें तो नौ नौ जो होता है वो तीन का वर्गमूल होता है तो तीन हो जाएगा, और चार का वर्गमूल हो जाएगा दो, तीन में से दो जाएगा तो एक यहाँ पर दिया गया, बिल्कुल सही कहे आपने। उसी प्रकार छः का वर्गमूल, सॉरी छत्तीस का वर्गमूल, छत्तीस का वर्गमूल है यहाँ पर पच्चीस का वर्गमूल, छत्तीस जो होता है वो छः का स्क्वायर होता है, पच्चीस जो होता है वो पाँच का स्क्वायर होता है। छः में से पाँच जाएगा तो कितना बचेगा एक, यहाँ पर भी एक लिखा गया है, बिल्कुल। यहाँ पर अब कलर को थोड़ा चेंज कर लेने दीजिए बाबू। यहाँ पर जो दिया है रूट के भीतर में दिया है एक सौ चौवालीस इसको, और यहाँ पर इक्यासी है। एक सौ चौवालीस का वर्गमूल होता है बाबू बारह, और इक्यासी का होता है नौ। अब बारह में से जैसे ही नौ घटाएंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा कितना, तीन। और तीन किस ऑप्शन में दिया है भाई, तीन ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। यही हो जाएगा इस प्रश्न का राइट आंसर मेरे सोना, ठीक है। चलिए, तो मैं उम्मीद के साथ कह सकता हूं कि आप लोग इस प्रश्न को भी समझ लिए होंगे दोस्त। अब हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न छः नंबर की ओर। इस प्रश्न में कुछ नहीं था मेरे दोस्त, ये जो नौ है ना, ये तीन का स्क्वायर होता है तो इसकी जगह पर तीन लिखेंगे, जो चार है ये दो का स्क्वायर होता है, और इनको घटा के यहाँ पर लिख दिया गया था। तो आप प्रश्न को रटिए नहीं, प्रश्न को समझिए बाबू कि इसमें लॉजिक क्या है, ठीक है। चलिए दोस्त, अब हम देखते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न यानी कि छः नंबर, अगला प्रश्न है छः नंबर।
एक निश्चित कूट भाषा में जैसे टी वाई आर को पैंसठ के रूप में लिखा जाता है। देखो यहाँ पर क्या है, टी वाई और आर को उसने लिखा है पैंसठ के रूप में लिखा जाता है। अच्छा एक चीज़ और है बाबू कि यहाँ पर जैसे कि जी ए पी गैप है ना, इसको लिखा है उसने छब्बीस के रूप में। हमसे पूछा है, जानते हैं क्या, एम ओ जे का पूछा है कोड क्या होगा बाबू। अच्छा एगो बात बताते हैं, यहाँ पर लॉजिक को पहचानिए। जैसे कि टी का क्रमांक होता है बीस, इन सभी को जोड़ो, वाई का होता है पच्चीस और आर का होता है अठारह, इन सभी को जोड़ेंगे तो बीस पच्चीस पैंत बीस और पच्चीस पैंतालीस हो जाएगा, पैंतालीस में अठारह जुटेगा तो तिरसठ हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर तिरसठ नहीं दिया गया है, पैंसठ दिया है। तो तिरसठ से पैंसठ हम कैसे बना सकते हैं बाबू? अगर हम अपने मन से प्लस का दो कर देंगे तो पैंसठ बन सकता है, बिल्कुल सही। जब ऐसा लॉजिक है तो इसमें भी ये लॉजिक काम कर जाना चाहिए, बिल्कुल। जी का क्रमांक सात होता है, ए का एक होता है, पी का सोलह होता है, सात और एक आठ और सोलह कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर तो छब्बीस है, फिर से प्लस का दो करेंगे तो ये छब्बीस बन जाएगा। इसका मतलब ये भी लॉजिक हमारा सही है बाबू, ठीक है। चलिए तो अब हम देखते हैं यहाँ पर जो प्रश्न पूछा, जैसे मौज का कोड पूछा है तो मौज का कोड हम कर देंगे, एम का हो जाएगा तेरह, ओ का हो जाता है पंद्रह और जे का हो जाता है दस। इन सभी को जोड़ेंगे तो तेरह और पंद्रह हो जाएगा अट्ठाईस, अट्ठाईस में दस जोड़ेंगे तो ई हो जाएगा अड़तीस को, लेकिन प्लस का दो करना होगा बिल्कुल। जैसे ही प्लस का दो करेंगे तो अड़तीस और दो कितना हो जाएगा चालीस, और चालीस कौन सा ऑप्शन में दिया है भाई, चालीस ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, ठीक है मेरे दोस्त। तो आप प्रश्न को रटिए नहीं बाबू, प्रश्न को समझिए, यहाँ पर लॉजिक क्या लगाया गया है, ठीक है। तो मैं उम्मीद के साथ कह सकता हूँ कि आप लोग इस प्रश्न को भी जरूर समझ लिए होंगे दोस्त। अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न यानी कि सात नंबर हमारा ब्लड रिलेशन चैप्टर से इसको लिया गया है। क्या कहता है प्रश्न, ध्यान से देखिएगा। कहता है एक व्यक्ति की ओर संकेत करते हुए सूरज कहता है, यानी कि एक व्यक्ति की ओर संकेत करते हुए सूरज कहता है। वह वह शब्द जो यूज हुआ है वह व्यक्ति के लिए हुआ है, मेरे मेरे जो शब्द है वो सूरज अपने लिए कर रहा है। तो तुम मान लो थोड़ा देर के लिए सूरज है, तुम अपने आप को सूरज बना लो और अपने ऊपर इस प्रश्न को अप्लाई करके इसका आंसर बिना पेन भी दे सकते हो। चुटकी बजाते हैं इसका आंसर आप दो तरीका से दे सकते हो। पहला तरीका है कि आप इसको फैमिली ट्री बनाकर आंसर दो, और दूसरा तरीका आप मन में आंसर भी दे सकते हो। कैसे, जैसे हम आपको बस सिखा रहे हैं। तुम क्या करो, थोड़ा देर के लिए अपने आप को सूरज मान लो, और सूरज कहता है वह वह जो शब्द है वो व्यक्ति के लिए यूज हुआ है, अब मेरे जो वर्ड है वो सूरज अपने आप के लिए खुद यूज कर रहा है। कहता है मेरे पिता की पत्नी, ये बताइए सूरज की पिता की पत्नी सूरज की माँ हो गई, मेरे पिता की पत्नी यानी उसकी माँ, माँ हो गई अब, अब माँ की बहन, माँ की बहन उसकी मौसी हो गई, मौसी का बेटा कौन होगा ये बताइए। सूरज कहता है मेरे पिता यानी खुद उसके पिता, पिता की पत्नी उसकी माँ हो गई, माँ की बहन उसकी मौसी हो गई, अब मौसी का बेटा कौन होगा, उसका मौसेरा भाई होगा। ऑप्शन नंबर सी है सही। हमने कैसे किया, सूरज कहता है मेरे पिता की पत्नी यानी मेरे पिता की पत्नी सूरज की माँ हो गई, माँ की बहन, माँ की बहन उसकी मौसी हो गई, और मौसी के बेटा, मौसी के बेटा जो होगा उसका मौसेरा भाई नहीं होगा, बिल्कुल होगा। ठीक है, तो हमारा आंसर ऑप्शन सी हो गया। इसमें पेन की भी आवश्यकता नहीं होगी क्योंकि वह व्यक्ति सूरज से कैसे संबंधित है, वह व्यक्ति जो है सूरज का मौसी का बेटा है। ठीक है, लेकिन बाबू यहाँ पर मौसेरा भाई आंसर तो आ गया, लेकिन हम फैमिली ट्री से भी इसको आंसर बता रहे हैं। कैसे करते हैं देखो, ब्लड रिलेशन चैप्टर में जब हम पुरुष बनाते हैं ना, जहाँ भी पुरुष होता है उसको हम बंद कर देते हैं त्रिभुज में, और जहाँ भी महिला होता है बाबू उस महिला को हम बंद कर देते हैं वृत्त में। हमसे प्रश्न पूछा गया, ध्यान से देखिएगा, व्यक्ति के बारे में <clears throat> एक व्यक्ति के बारे में संकेत करते हुए सूरज कहता है वह मेरे, जो मेरे शब्द है ये सूरज अपने लिए यूज कर रहा है। और सूरज क्या है, मेरे, मेरे यानी कि सूरज जो है ये पुरुष है तो इसको हम बंद कर देंगे त्रिभुज में। ठीक है, मेरे पिता, इसके पिता बना लो, पिता इनसे ऊपर आएंगे, आप पिता है इसीलिए त्रिभुज में बंद कर देंगे, इसके पिता हो जाएंगे, बिल्कुल। अच्छा, पिता की पत्नी, ये पिता की पत्नी, इसकी पत्नी बना लो, इसकी जो पत्नी होगी ये पत्नी हो गई। अच्छा, ये दोनों शादीशुदा है तो इसके बीच में एक प्लस का सिंबल लगाना होगा। पत्नी की बहन, इसकी बहन है तो इसकी बहन अलग से बनाना होगा, बिल्कुल। बहन, बहन का बेटा, इसका बेटा है तो इनसे नीचे आएगा। ये जो बेटा है ना, यही क्या है, यही वह व्यक्ति है, यही वह व्यक्ति है। आई मेरे जो ये क्या है, तो ये सूरज ही है, सूरज। तो सूरज के ये होंगे पिता, पिता की हो गई माँ, आ माई हो गई मौसी। सूरज की जो ये वाली है, इस सूरज की मौसी हो गया, मौसी के बेटा क्या होगा, सूरज का मौसेरा भाई नहीं होगा, बिल्कुल होगा भाई, सूरज का मौसेरा भाई होगा। ठीक है, तो मेरे दोस्त मैं उम्मीद के साथ कह रहा हूँ कि आप लोग इस प्रश्न को जरूर समझ लिए होंगे मेरे सोना। चलिए बाबू, अब हम देखते हैं आठ नंबर प्रश्न की ओर। आठ नंबर प्रश्न क्या कहता है हमारा, चलिए बाबू, जो हमारा आठ नंबर प्रश्न है उसको हम देखते हैं। प्रश्न है CGL, सॉरी विषम की पहचान करें, और SSC CGL उन्नीस जून 2019 के थर्ड शिफ्ट में इस प्रश्न को पूछा गया है। यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर लेटर का ये हमारा क्लासिफिकेशन है कि इनमें से कौन सा लेटर, कौन सा ऑप्शन भिन्न होगा। इसमें क्या लॉजिक है बाबू, जो पी और के है एक दूसरे का अपोजिट लेटर है, ठीक है। और एच और एस एक दूसरे का अपोजिट लेटर है, आपको याद होगा, और सी एक्स भी अपोजिट लेटर है, लेकिन ऑप्शन बी में ऐसा नहीं है, ऑप्शन बी अपोजिट लेटर नहीं है। बाकी यहाँ पर ये तीनों जो है ना, ई एक दूसरे का विपरीत अक्षर है, बाकी ऐसा ऑप्शन बी में नहीं है। अच्छा, एक और मेथड और भी है बाबू कि जैसे पी और की क्या एक दूसरे का अपोजिट लेटर है, इसको जांच करना है। तो पी का क्रमांक कितना होता है सोलह और के का क्रमांक कितना होता है ग्यारह, इनको जोड़ने के बाद सत्ताईस आ जाएगा तो वह नंबर जो है वो विपरीत होगा, अगर नहीं आएगा तो विपरीत नहीं होगा। तो सोलह ग्यारह कितना होता है सत्ताईस। क्योंकि मेरे दोस्त हम विपरीत लेटर निकालने के लिए, जैसे पी का विपरीत लेटर निकालने के लिए हम सत्ताईस के क्रमांक में से इस सत्ताईस में से इस पी का क्रमांक घटा देते हैं, तो पी के क्रमांक सोलह घटा देंगे तो सत्ताईस में से पी का क्रमांक सोलह घटा देंगे तो ग्यारह बचेगा। तो पी का ग्यारह पे जो लेटर होता है वो की होता है, तो पी के यहाँ पर आ गया कि नहीं, बिल्कुल आ गया। उसी प्रकार ऑप्शन सी को देखते हैं तो ऑप्शन सी में एच का आठ होता है, एस का उन्नीस होता है, तो उन्नीस आठ ए भी सत्ताईस आ गया। अच्छा, ऑप्शन डी में मेरे बाबू सी का तीन होता है, एक्स का चौबीस होता है, इनको जोड़ेंगे तो यही हो जाएगा सत्ताईस। लेकिन ऑप्शन बी में एल का बारह होता है और क्यू का सत्रह होता है, इनको जोड़ने पर ही आता है उनतीस, इसीलिए ऑप्शन बी है सही, क्योंकि ये अपोजिट लेटर है ही नहीं एक दूसरे में, बाकी तीन एक दूसरे का अपोजिट लेटर है मेरे बाबू, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर जो लॉजिक था अपोजिट लेटर का लॉजिक था, आपको अगर याद नहीं होगा तो आप ऐसे इसका क्रमांक लिख कर भी कर सकते हैं, क्योंकि पी का क्रमांक सोलह, के का होता है ग्यारह, इनको जोड़ने के बाद अगर सत्ताईस आता है तो वह जो है वो एक दूसरे का अपोजिट लेटर कहलाएगा। ये लॉजिक इस प्रश्न में था, ठीक है। तो चलिए अब हम देखते हैं नौ नंबर प्रश्न की ओर। चलिए दोस्त अब हम नौ नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नौ नंबर प्रश्न है, यदि छियासठ एट द रेट सत्रह एट द रेट तिरपन का चौंसठ पंद्रह इक्यावन लिखा गया, जैसे कि देखो यहाँ पर छियासठ एट द रेट सत्रह एट द रेट तिरपन को उसने क्या लिखा है, उसने लिखा है चौंसठ पंद्रह और इक्यावन लिखा है ना, बिल्कुल लिखा है, इक्यावन लिखा है। यहाँ पर क्या है तो सत्रह एट द रेट now at the rate निन्यानवे इसको उसने लिखा है पंद्रह सात और संतानवे लिखा है। हमसे पूछा है क्या बाबू कि इकतालीस एट द रेट इकतालीस एट द रेट ग्यारह एट द रेट इक्यासी का कोड क्या होगा। अच्छा बाबू, यहाँ पर आपको क्या कोई लॉजिक समझ में आ रहा है कि नहीं? बिल्कुल समझ में आ रहा है। जो बीच में एट द रेट लिखा है ना, इसका मतलब कुछ नहीं। यहाँ पर क्या किया, इसको एट द रेट को हटा दिया है। हटा के कैसे लिखा है देखो ध्यान से, यहाँ ध्यान से देखो, जो छियासठ है इसमें से दो घटा देंगे तो चौंसठ बन जाएगा, बिल्कुल एट द रेट हट गया। जो सत्रह है इसमें से दो घटा देंगे तो पंद्रह बन जाएगा, बिल्कुल। और जो तिरपन है इसमें से दो घटा देंगे तो इक्यावन बन जाएगा। क्या ये लॉजिक है? तो नीचे भी ये लॉजिक लगना चाहिए, बिल्कुल। सत्रह में से दो घटा देंगे तो पंद्रह बन जाएगा, बिल्कुल। नौ में से दो घटा देंगे तो सात बन जाएगा, बिल्कुल। निन्यानवे में से दो घटाने के बाद संतानवे बन गया। इसका मतलब एट द रेट को हटा दिया गया है और जो बचा है ना उसमें से दो दो लिख दिया गया, तो एट द रेट इसमें से भी हट जाएगा, ठीक है। तो इकतालीस में से दो घटेगा तो उनतालीस बचेगा, ग्यारह में से दो घटेगा नौ बचेगा, इक्यासी में से दो घटेगा सात और नौ बचेगा। तो हमारा जो आंसर होगा उनतालीस नौ सौ उनासी, उनतालीस नौ सौ उनासी कौन सा ऑप्शन में दी है भाई? यही हो जाएगा इस प्रश्न का राइट आंसर। उनतालीस नौ सौ उनासी किस ऑप्शन में है? तो ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। इसका right answer option number C हो जाएगा सही, ठीक है दोस्त। तो मैं उम्मीद के साथ कह रहा हूं कि आप लोग इस प्रश्न को जरूर समझे होंगे। आप प्रश्न को रटिए नहीं बाबू, प्रश्न को समझिए कि इसमें लॉजिक क्या कह रहा है, क्या लॉजिक लगाया गया है भाई। चलिए तो अब हम देखते हैं दस नंबर प्रश्न की ओर। दस नंबर प्रश्न बड़ा ही मजेदार प्रश्न है बाबू। ये हमारा एनालॉजी या फिर सिमिलरिटी इसे बोला जाता है और Hindi में सादृश्यता या समानता चैप्टर का नाम है, उससे इस प्रश्न को लिया गया है। जैसे कि पंद्रह का जो रिलेशन बासठ से है, उसी प्रकार सोलह का रिलेशन कौन से नंबर से होगा। तो बाबू देखो, इस वाले जो एनालॉजी प्रश्न है इसका आंसर बहुत सारा होता है, अनगिनत होता है, ठीक है। इसका आंसर बहुत सारा होता है, अनगिनत हो सकता है। जैसे कि यहाँ पर हम बताते हैं, आप कह रहे होंगे कि यहाँ पर क्या लॉजिक है, तो आपको हम पह-, लॉजिक पहचानने का तरीका बताते हैं। इसमें जो प्रायोरिटी दिया जाता है, यानी इसमें सबसे पहले हम क्या चेक करते हैं, जब भी एनालॉजी प्रश्न यानी कि समानता का प्रश्न आता है तो उसमें हम करते क्या है बाबू, सबसे पहले हम देखते हैं क्या यह प्राइम नंबर तो नहीं है, उसके बाद देखते हैं क्या यह घन तो नहीं है। अगर घन भी नहीं है तब हम स्क्वायर देखते हैं, स्क्वायर भी नहीं है तब हम देखते हैं मल्टीप्लिकेशन या फिर डिवीजन, गुना या फिर भाग। अगर वो भी नहीं है तब हम देखते हैं एडिशन या सब्ट्रैक्शन, जोड़ या घटा। अगर वो भी नहीं है तो इसे बोला जाता है इलॉजिकल प्रश्न है, यानी कि इलॉजिकल यानी अतार्किक प्रश्न, किसी पैटर्न पर प्रश्न नहीं होगा, अतार्किक प्रश्न। तो देख तो ये ये सबसे पहले क्या यह अभाज्य संख्या है? नहीं, अभाज्य संख्या नहीं है। क्या यह क्यूब है? नहीं, क्यूब नहीं है। क्या यह स्क्वायर है? स्क्वायर भी नहीं है। देन उसके बाद हम मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन देखते हैं। मल्टीप्लिकेशन देखते हैं, जैसे कि पंद्रह का जो रिलेशन बासठ से बना है, उसी प्रकार सोलह का रिलेशन जो होगा वो किससे होगा हमें बताना है बाबू। तो देखो यहाँ पर क्या आएगा यही बताना है। तो सबसे पहले इसमें हम लॉजिक अब क्या लगा देंगे बाबू, इसमें हम लॉजिक लगा देंगे क्या, मल्टीप्लिकेशन। तो देखो सोलह पंद्रह से बासठ कैसे बना, अगर इस पंद्रह को हम चार से गुना कर दें और प्लस का दो कर दें तो पंद्रह चौका साठ है दो कितना बासठ मिल जाएगा, बिल्कुल मिल जाएगा। आगे उसी प्रकार सोलह का क्या करेंगे हम चार से गुना कर देंगे और प्लस का इसमें दो कर देंगे तो सोलह चौका चौंसठ है दो कितना छियासठ। क्या छियासठ ऑप्शन में दिया गया है? हाँ भैया बिल्कुल दिया गया है, ऑप्शन नंबर ए में छियासठ दिया गया। बड़ा ही मज़ेदार प्रश्न था और ये हर साल हर साल एक दो क्वेश्चन इस प्रकार एनालॉजी प्रश्न चैप्टर से रहता है मेरे दोस्त, ध्यान में रखिएगा, हर साल रहता है, किसी भी भाई को इस प्रश्न में दिक्कत नहीं होना चाहिए। इसमें लॉजिक हम आपको बता दिए कैसे पहचानना होता है। सबसे पहले पहचानना होता है प्राइम नंबर, अगर प्राइम नंबर नहीं है तो घन चेक करेंगे, घन नहीं है तो स्क्वायर चेक करेंगे, स्क्वायर नहीं है तब मल्टीप्लिकेशन या फिर डिवीजन करेंगे, ठीक है भाई। अगर वो भी नहीं है तो जोड़ घटाव करेंगे, वो भी नहीं है तो इसका मतलब इलॉजिकल प्रश्न यानी कि अतार्किक, अतार्किक प्रश्न पैटर्न होता है। अतार्किक पैटर्न का मतलब इसी में से इसी को काट पीट किया गया होगा, ठीक है। तो मैं <clears throat> बढ़ते हैं अगले प्रश्न यानी कि ग्यारह नंबर प्रश्न की ओर। आप लोग इस प्रश्न को जरूर समझ लिए होंगे। ग्यारह नंबर प्रश्न है बाबू, श्रृंखला को पूरा करें। और ये SSC CGL online परीक्षा दो बारह दो हज़ार बाईस के सेकंड पाली में पूछा गया। सबसे पहले देखो कि इस वाले सीरीज से पहला से दूसरा कैसे बना, दूसरा से तीसरा कैसे बना, तीसरा से चौथा बना देंगे। इसमें लॉजिक क्या है पहचानो। देखो बाबू, यहाँ पर पहला बॉक्स में देख रहे हैं हम, पहला बॉक्स में किसी भी सिंबल को उठा लो। जैसे पहला बॉक्स में देख रहे हैं कि यहाँ पर सर्किल क्या है, पहला बॉक्स में देख रहे हैं यहाँ पर सर्किल क्या है, खाली है। अगला बॉक्स में इसी सर्किल को भर दिया गया है, फिर अगला बॉक्स में इसी सर्किल को खाली कर दिया गया है, तो अगला बॉक्स में इस सर्किल को कलर किया जाएगा क्योंकि अल्टरनेट कलर हो रहा है। तो जिस ऑप्शन में यहाँ पर खाली त्रिभुज, सॉरी खाली वृत्त तो आ नहीं सकता, जिस ऑप्शन में खाली वृत्त है उस ऑप्शन को काट दो। तो यहाँ पर खाली वृत्त नहीं आ सकता, यहाँ भी खाली वृत्त नहीं आ सकता, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर डी और ऑप्शन नंबर बी गलत हो गया। हमारे पास बचा ऑप्शन ए और ऑप्शन सी। अब इसमें लॉजिक क्या है उसको तुम पहचानो बाबू। देखो जैसे यहाँ पर ए लेटर है, इसको यहाँ पर 90 डिग्री घड़ी के चलने की दिशा में आगे लेकर गया गया है, लेकिन ए से बी बना दिया, प्लस का वन कर दिया गया है। अच्छा, फिर इस बी को ला दिया गया यहाँ पर प्लस का वन करके, बी में एक जोड़ेंगे तो सी बन जाएगा। तो अगली बार ये जो सी है उठ के चला आएगा यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर एक बढ़ जाएगा, डी हो जाएगा, क्योंकि ए बी सी यहाँ पर डी हो जाएगा। तो जिस ऑप्शन में यहाँ पर डी नहीं है उस ऑप्शन को काट दो। तो ऑप्शन नंबर सी में यहाँ पर डी नहीं है, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, क्योंकि option number D, option number A में डी यहाँ पर दिया गया है और हमें डब्लू चेक करने की आवश्यकता भी नहीं है। हम दो, दो सिंबल को चेक किए, हमारा आंसर आ गया, इसीलिए मेरे दोस्त आगे चेक करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है भाई, तो मेरे नॉन वर्बल का रीजनिंग है, इसे ज़रूर समझ लिए होंगे। अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न संख्या बारह की ओर। प्रश्न संख्या बारह है, आकृति को पूरा करें। और SSC MTS 17 सितंबर 2017 के फर्स्ट शिफ्ट में इसे पूछा गया। अच्छा बाबू देखो यहाँ पर क्या लॉजिक लगेगा। देखो सिंपल सा फंडा है, इसमें रोटेशन अलाउ नहीं होता है, इसमें चारों ऑप्शन में से किसी को उठा के इसमें फिट कर देना है। जिस ऑप्शन को उठा कर फिट करने के बाद ये आकृति पूर्ण हो जाएगी, वही ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। देखो यहाँ से एक लाइन ऐसे खींचा जाएगा, यहाँ से एक लाइन ऐसे खींचा जाएगा और यहाँ से एक लाइन ऐसे खींचा जाएगा, यानी कुल मिलाकर इसमें जो टोटल लाइन होगी वो कितनी लाइन होगी, तीन लाइन होगी। तो सभी ऑप्शन में तीन लाइन है बिल्कुल। अच्छा ये जो बिंदु दिख रहा है आपको, यहाँ पर जो बिंदु दिख रहा है, यहाँ पर जो बिंदु दिख रहा है बाबू, वो किस ऑप्शन में है? ये बिंदु जो है ना, ये पहले लाइन के बाद में यहाँ पर बनेगा, पहले लाइन के बाद में यहाँ पर बन जाएगा। तो यहाँ पर बनेगा तो इसमें एक बिंदु बनेगा, तो पांच बिंदु तो कभी बन ही नहीं सकता, दो बिंदु तो कभी बन ही नहीं सकता, एक बिंदु बनेगा। अच्छा एक बिंदु में भी मेरे बाबू जो पहले, जैसे कि यहाँ पर पहले लाइन है, उसके बाद पहली लाइन है, उसके बाद दूसरी है, उसके बाद तीसरी है, तो जो बिंदु बनेगा वो पहले लाइन के यहाँ पर बनेगा ऐसे।
पहले लाइन के बाद, ये पहले लाइन के बाद बनेगा, न कि दो लाइन की। इसमें दो लाइन के बाद बना है, इसीलिए ऑप्शन ए गलत। यहाँ पर एक लाइन के बाद बना है तो इसीलिए ऑप्शन बी है सही। तो बाबू ये नॉन वर्बल रीजनिंग हमारा ऑप्शन डिपेंडेंट प्रश्न होता है। अगर इसमें हम ऑप्शन छांटना सीख गए, हमारा आंसर चुटकी बजाते ही आता है बाबू, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग सारे प्रश्न को अच्छे से समझ गए होंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, ताकि मैं जब भी video डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगले video में। जय हिंद।